होली का त्यौहार आने वाला है और रंगों के इस त्यौहार को देश भर में बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। वहीं मथुरा और वृंदावन के साथ ही कुछ जगहों पर फूलों की होली भी खेली जाती है। इसके अलावा मथुरा के बनारस में खेली जाने वाली एक और होली है लड्डू मार होली, जो काफी प्रसिद्ध है। बता दें, गुरुवार को यहां बड़े ही धूमधाम से laddu holi खेली गई। इस होली में लड्डू फेंक कर मारे जाते हैं। इस होली को देखने यहां देश के दूर दराज क्षेत्रों से पहुंचे लाखों श्रद्धालु के साथ विदेशी मेहमान भी पहुंचते हैं। बता दें, लड्डू मार होली के दौरान हर कोई एक दूसरे पर लड्डू फेंकता नजर आया, जिन्हें लौटने वालों ने खाया भी और दूसरों को खिलाया भी, साथ ही बधाई भी दी। बता दें कि मथुरा और बनारस में होली आठ दिन पहले से शुरू हो जाती है और होली के रंग में रंगने के लिए मौजूद घंटों तक लड्डू मार होली खेलते हैं। इसकी शुरुआत दोपहर में होती है, जब बड़ी संख्या में यहां पहुंचने वाले भक्त श्री जी मंदिर में कपाट खुलने का इंतजार कर रहे होते हैं। कपाट खुलते ही मंदिर में लड्डू मार होली का उत्सव शुरू हो जाता है। इस दौरान भक्त श्री जी के दर्शन कर उन्हें गुलाल और लड्डू अर्पित करते हैं। इसी के साथ लड्डुओं को होली खेलने वाले श्रद्धालु इन्हें लूट कर खाते भी हैं। गुरुवार को भी नजारा कुछ ऐसा ही रहा, जब श्रद्धालुओं ने पट खुलने के बाद श्रद्धालुओं पर पहले राधा रानी मंदिर के सेवायतों ने लड्डू फेंका। इसके बाद एक दूसरे पर लड्डू मारकर और लूट कर इस होली का श्रद्धालुओं ने आनंद लिया। वहीं आपको बता दें, लाखों की संख्या में पहुंचे श्रद्धालुओं ने न सिर्फ लड्डू मारकर होली का आनंद लिया, बल्कि गुलाल भी लगाया। भगवान श्री कृष्ण और राधा के प्रेम की प्रतीक होली के इस त्योहार की शुरुआत पर यहाँ हर कोई कृष्ण रंग में रंगा नजर आया। एक दूसरे पर गुलाल उड़ाते लोगों में खुशी की लहर साफ दिखाई दे रही थी, जो एक दूसरे को बांटी जा रही थी।